और वहीं भोजपुर जिले के धनगाई थाना क्षेत्र में मंदिर के तालाब में डूबने से एक बच्चे की मौत हो गई है। इस घटना के आ, के दौरान लोगों के बीच अफरा तफरी मच गई। हालांकि घटना की सूचना मिलते ही स्थानीय पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। जानकारी यह है कि मृतक जो बच्चा था वो धनगाई थाना क्षेत्र के शिवपुरगंज का रहने वाला बताया जा रहा है। और इसी मामले में मृतक के चाचा ने बताया कि शनिवार की को उसके पिता महेश सिंह खेत में बीज डाल रहे थे, उसी का खाना लेकर वो खेत में गया था। जब खाना देकर वो वापस गांव के ही एक बच्चे के साथ घर लौट रहा था, उसी बीच तालाब के पास रुककर वो रुका और उसी दौरान पैर फिसल गया और वो तालाब में डूब गया। इसके बाद उसके साथ रहे बच्चे ने गांव में आकर उसके परिजनों को पूरी बात बताई। सूचना मिलते ही उसके परिजन वहां घटनास्थल पर पहुंच गए और जिसके बाद ग्रामीणों के सहयोग से बच्चे के शव को पानी से बाहर निकाला गया।
उसके पिताजी खेत में काम कर रहे थे, बिया कबार रहे थे। बिया कबारते समय बच्चा ले गए खाना खाना खिला कर आ रहे थे, पोखरा में पैर धो रहे थे, पैर फिसल जाने के कारण सर उसका अंदर पानी में चल गया।
जी।
और वहीं कैमूर जिले में बारिश नहीं हो रही है, जिससे कि किसानों को काफी परेशानी भी हो रही है। आपको बता दें कि अभी तक पूरे जिले में सिर्फ तीन फीसदी ही धान की रोपनी हुई है। बारिश नहीं होने और नहरों में पानी नहीं आने से धान की खेती के लिए डाला बिछड़ा भी पानी नहीं मिलने से सूख रहा है, जिससे किसान काफी चिंतित हैं। और इससे कि धान का कटोरा कहे जाने वाले जिले में इस साल किसान की थाली में चावल की समस्या होने वाली है। इसी क्रम में किसानों का कहना है कि अयोध्या में भगवान श्री राम को भोग लगाने के लिए चावल कैसे भेजा जाएगा। इसी के साथ कहा कि जिले के अधिकांश भागों में धान की खेती बारिश पर निर्भर है।
मोकरी गांव चाहे कैमूर जिला जो है, कैमूर जिला में भभुआ के अगल बगल धान, इसको धान का कटोरा कहा जाता है। यहाँ सोन नहर भी लगता है, लेकिन इस समय नहर में पानी भी नहीं है और पानी आ भी नहीं रहा है, भगवान से बारिश भी नहीं हो रहा है। और जो है माने बीजा बिया देखिए रहे हैं, बिया एकदम लाल हो रहा है, सूख रहा है। इन साल तो माने अपने को खाने के लिए चावल नहीं होगा, हम लोग जो दूसरे को चावल कैसे देंगे।
बहुत परेशानी है बारिश नहीं होने से। हम लोग तो किसान है तो बारिश ही ना चाहिए हम लोगों को। अगर बारिश नहीं होगा तो हम लोग क्या कर सकते हैं। दूसरा विकल्प तो है तो मोटर मशीन है तो वो नहीं काम कर रहा है, तब ना बिया लाल हो रहा है पानी बिना। नहीं तो हम लोग रोपते ना दो चार बीघा कम से कम खाने पीने भर।
और वहीं बिहार के पश्चिम चंपारण में बेखौफ बदमाशों ने बैंक लूट की बड़ी वारदात को अंजाम दिया। मुख्यालय से पच्चीस किलोमीटर दूर लौरिया में बैंक ऑफ बड़ौदा की शाखा से अपराधियों ने दिन दहाड़े पंद्रह लाख रुपए लूट लिए। आपको ये भी बता दें कि शनिवार को हथियारबंद अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया। लूट के बाद अपराधी रामनगर बेखनाठोरी रोड की ओर फरार हो गए। पुलिस अधीक्षक उपेंद्र नाथ वर्मा ने बताया है कि अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए जिले की सीमा को सील कर छापेमारी की जा रही है और इसी के साथ आसपास के जिलों को भी घटना की सूचना देकर सतर्क कर दिया गया है और वहीं पड़ोसी जिलों में भी पुलिस ने गश्त तेज कर दी है। साथ ही साथ जिलों में बाहर निकलने वाले रास्तों पर नाकेबंदी की गई है।
अभी एक्चुअली नगर थाना क्षेत्र में एक जो बैंक लूट की घटना हुई थी, उस घटना का उद्भेदन हो चुका है। उसमें दो लोग अरेस्ट भी हुए हैं, बाकी लोगों के खिलाफ भी अरेस्टिंग की जा रही है, अरेस्टिंग के लिए छापेमारी की जा रही है। और ये लौरिया थाना में जो ये घटना घटी है, इसके संबंध में भी ये देखा जा रहा है कि आखिर इसका क्या नगर थाने में जो बैंक लूट।
झारखंड सरकार की तरफ से रांची के मोरहाबादी मैदान में ग्यारह हजार चार सौ छह बेरोजगारों को नियुक्ति पत्र सौंपा गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के विभिन्न योजनाओं में युवाओं को सांकेतिक रूप से नियुक्ति पत्र सौंपा। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमें पिछड़े राज्य की श्रेणी में रखा गया है। यहाँ बेरोजगार, किसान, गरीबों की लंबी फेहरिस्त है। कोरोना काल में हमने काफी संवेदनशीलता के साथ राज्यों के लोगों की जान बचाने का प्रयास किया। केंद्र सरकार ये कह रही है कि हवाई चप्पल पहनने वाले हवाई जहाज में चढ़ें, हमने ये काम पहले ही कर दिया है। कोरोना काल में हमने कई मजदूरों को हवाई जहाज से झारखंड हम लेकर आए। हमने झारखंड में किसी भी तरह की अफरा तफरी नहीं होने दी। सीमित संसाधनों में कई काम किए। और इसी दौरान श्रम नियोजन सचिव प्रवीण टोप्पो ने कहा कि नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में इक्कीस सेक्टरों में झारखंड के छात्र छात्राओं को रोजगार की सुविधाएं उपलब्ध कराई गई हैं। ग्यारह हजार से अधिक युवक युवतियों को ऑफर लेटर दिया जा रहा है। निजी क्षेत्र के तहत स्थानीय नियोजन नीति की घोषणा होगी। अभी तक यहां तक दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस में उद्योगों, इंटरप्राइजेस में रोजगार उपलब्ध कराए हैं, जिन्हें नियुक्ति पत्र दिया गया है। स्थानीय लोगों के जरिए कंपनियों को पचहत्तर फीसदी आरक्षण भी दिया जाएगा।
आपको सिर्फ यही अवसर नहीं बल्कि कई और अन्य अवसर आपको मिलेंगे। ये समझिए कि आज इस कार्यक्रम के माध्यम से आप सब लोगों के लिए जीवन में अच्छे अवसर पाने का हम लोगों ने ये दरवाजा खोला है। आज आप निजी क्षेत्र में अच्छे से अच्छे पदों पर जा करके रोजगार पा सकते हैं, नौकरियां कर सकते हैं और इसके साथ साथ आप सरकार की नियुक्ति में भी हिस्सा ले सकते हैं।
और वहीं चतरा में लंबे समय के बाद नगर परिषद कार्यालय सभाकक्ष में नपा बोर्ड की बैठक हुई और बैठक की अध्यक्षता नगर परिषद अध्यक्ष गुंजा देवी और संचालन विशेष पदाधिकारी सुरेश यादव ने किया। बैठक के दौरान शहर और परिषद क्षेत्र के विभिन्न वार्डों के समुचित विकास की मांग को लेकर सभी वार्ड पार्षदों सिलसिलेवार से अपने अपने वार्डों की समस्या से अवगत कराया। बैठक के दौरान लंबे समय से शहर में ठप पड़े शहरी जलापूर्ति योजना को अविलंब सुचारू करने, सभी वार्डों में स्ट्रीट लाइट लगाने, वर्षों से लंबित विकास कार्यों को प्राथमिकता के आधार पर पूर्ण कराने और शहर की जर्जर सड़कों को अभियान के तहत दुरुस्त करने की मांग पार्षदों ने उठाई। उपायुक्त से डी एम एफ टी योजना के तहत नगर परिषद को फंड आवंटित करने और राज्य सरकार के अलावा नगर विकास विभाग से पत्राचार कर फंड आवंटन कराने का निर्णय लिया गया। विशेष पदाधिकारी सुरेश यादव ने बताया कि इसके अलावा शहर के सभी वार्डों में जरूरत के मुताबिक पर्याप्त मात्रा में एल ई डी लाइट लगाने, पंद्रह सौ एल ई डी लाइट क्रय करने का भी निर्णय नगर परिषद बोर्ड ने लिया है और इस निमित्त उपायुक्त को पत्राचार कर डी एम एफ टी मद उपलब्ध कराने की मांग करने का निर्णय बोर्ड ने लिया है। वहीं विकास योजनाओं का टेंडर लेकर लंबे समय तक मनमाने तरीके से योजना क्रियान्वयन को पूर्ण करने के बजाय लटकाकर रखने वाले लापरवाह संवेदकों पर कार्रवाई करने का भी निर्णय बोर्ड में पारित हुआ है। ऐसे संवेदकों को चिन्हित कर उन्हें एक साल के लिए डिबार करने का निर्णय लिया गया है।
आज की बोर्ड की बैठक काफ़ी महत्वपूर्ण बैठक रही, इसलिए कि बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रस्ताव पारित हुए। सर्वप्रथम जो बोर्ड की बैठक में प्रस्ताव पारित हुआ, पानी की समस्या को देखते हुए प्रत्येक वार्ड में तीन तीन मिनी वाटर सप्लाई स्कीम लगाने का प्रस्ताव हुआ और इसके लिए हम लोगों ने निर्णय लिया है कि या तो उपायुक्त महोदय के यहाँ से अनुरोध करेंगे कि हम लोग जो है डी एफ टी मद से पैसा मिल जाए, या फिर राज्य सरकार से आवंटन प्राप्त करेंगे और आवंटन जब प्राप्त हो जाएगी तो हम लोग इसका कार्यान्वयन करेंगे।
और वहीं कोडरमा में मरकच्चो स्थित पंचखेरो जलाशय में एक ही परिवार के आठ लोग डूब गए और डूबने वाले सभी गिरिडीह जिले के धनवार प्रखंड के खेतों पंचायत के लोग हैं। सभी लोग गोरहंद डैम घूमने आए थे। बताया जा रहा है कि नाव पर कुल मिलाकर दस लोग सवार थे, जिसमें से दो लोगों ने तैरकर अपनी जान बचा ली। वहीं नाव पलटने से आठ लोगों की डूबने से मौत हो गई है।